नमस्कार दोस्तों, affordablehousing की स्ट्रैटेजी बताऊंगा अब जनवरी 22 की, जो अभी आगे फॉलो कर सकते हो प्रायोरिटी 3 वालों के लिए एंड प्रायोरिटी 4 वालों के लिए भी। अभी आने वाले कुछ affordablehousing हैं, सेक्टर 62 की आएगी, सेक्टर 90 अल्टीमस की आएगी। तो अभी नेक्स्ट दो इन पे ही लोगों का फोकस रहेगा। जिन लोगों का निकल गया है जीएलएस के अंदर और उनने कॉन्शियंट में भी अप्लाई किया हुआ है 102 में, तो रिजल्ट के लिए वेट कर लो, अगर वहाँ निकल जाए तो ये वाला सरेंडर कर देना। तो जी आपका कॉन्शियंट 102 जो है it is better than GLS 86। लेकिन जीएलएस 86 निकला हुआ ज़बरदस्ती सरेंडर करने की ज़रूरत नहीं है। A bird in hand is better than two in the bush कहावत है, ठीक है। जीएलएस 86 पे जिसको भी लोन चाहिए, क्योंकि affordablehousing में लोन में दिक्कत रहती है, ठीक है, not many people are doing it also, तो and not even many banks normally do, कुछ ही सिलेक्टेड होते हैं। तो जिसको भी affordablehousing में लोन चाहिए तो मुझे व्हाट्सएप पे लोन लिख सकता है एंड लोन अमाउंट लिख सकता है and you can connect with me on WhatsApp, तो उस पर आपको बता दिया जाएगा। सबसे बड़ी चीज़, जिस दिन आपका अलॉटमेंट हो जाए, आपको पता है कि मुझे लोन लेना है, लोन की कार्रवाई शुरू कर दो। अलॉटमेंट लेटर के लिए वेट करोगे तो वो प्रीशियस टाइम आपका जाएगा, और जैसे ही अलॉटमेंट लेटर आपको 7 दिन पुराना डेट का आज मिलेगा तो आपका मीटर डाउन हो जाएगा और उतनी जल्दी लोन सैंक्शन नहीं होता, फिर आपको पेनल्टी देनी है। ये सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम लोग फेस कर रहे हैं। दूसरी चीज़, सबसे इजी चीज़, बजाय वेट करने के, अगर आप दिल्ली गुड़गांव में रहते हो, जैसे ही आपका निकला, just go to the builder's office, just go to the builder office, एक बार तो देख लो उसका ऑफिस किधर है, क्योंकि आगे भी लेना देना आना जाना रह पड़ सकता रह सकता है, ज़रूरत हो सकती है। और अपने जो चेक्स से पेमेंट करके अपनी रिसिप्ट अपने हाथों हाथ भी ले सकते हो, ठीक है। तो इसमें बहुत ये सोचना कि कोई आपको अब कॉल करेगा, अब आएगा, अब मेल आएगी भी, वो तो जैसे टाइम के साथ होगा होगा। दूसरा, रिफंड जो होना है ड्रॉ में, अगर आपका वेट लिस्टेड भी नहीं निकला तो गवर्नमेंट कर देगी, उसके लिए बहुत पैनिक मचाने की ज़रूरत नहीं है। बहुत नंबर्स नहीं दे रखे, आप ये देखो नंबर्स तैंतीस चौंतीस पैंतीस हज़ार एप्लीके-, एप्लीकेंट्स हो रखे हैं और अभी 19,000 से वालों का फैसला हो रहा है जो ड्रॉ निकल रहे हैं। तो तेरह चौदह हज़ार एप्लीकेंट्स हैं, इतनी मैन पावर कहीं नहीं है कि वो फ़ोन उठाएगी आपकी। बी प्रैक्टिकल होनी चाहिए। अब सरकार नहीं डाल रही, अब हम उसको कंट्रोल नहीं कर सकते, लेकिन अब वो पैसा आपका आ जाएगा, टेंशन की ज़रूरत नहीं है। और अगर आप वेटिंग लिस्ट में आ गए हैं और आप अपना कैंसिल करना चाहते हैं तो फिर आप बिल्डर से कांटेक्ट करें, उसको बोलें भैया मेरे को वेट लिस्टेड नहीं रहना, मैं निकल रहा हूँ। प्रैक्टिकली वेट लिस्टेड 15 दिन एक महीना वेट करके देख लो, मोटा मोटा आइडिया हो जाता है। बहुत नीचे वेटिंग लिस्ट है सौ, एक सौ मतलब उस उस लेवल की है तो मुश्किल हो जाता है क्लियर करना, क्योंकि इतने लोग कैंसिल नहीं कराते। बट फिर भी अगर वेट करना चाहते हो तो वेट कर लो, क्योंकि अल्टीमेटली सवा लाख रुपए के करीब ही आपका डला हुआ है। उस पर अगर पाँच छः परसेंट का ब्याज कैलकुलेट करोगे तो महीने का आप देख लो पाँच सौ रुपये आता है। तो दो महीने भी वेट कर लिया तो हज़ार रुपये का ही इंटरेस्ट लॉस है आपका, उससे ज़्यादा लॉस नहीं है। तो वेट करके देखना चाहते हो वेट करके देख लो। जब वेट कर रहे हो, एक में वेट लिस्टेड हो, दूसरे में अप्लाई कर लो, उसका भी रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है। तो that permutation combination you all can exercise. अभी आने वाले टाइम में बहुत ज़्यादा है नहीं। प्रायोरिटी फोर की एक बहुत निकली थी, अगर ड्रॉ में लोगों ने अप्लाई किया तो निकल जाएगी उनकी प्रायोरिटी फोर वालों ने, वो थी सुपरबिया। सुपरबिया में जिन जिन प्रायोरिटी फोर ने अप्लाई किया है उनका वहाँ निकलने का चांस बहुत ज़्यादा है। मैंने पहले नहीं कवर किया यूट्यूब पे आके, क्योंकि वो जब चल रही थी तो मैंने वैसे बताया था लोगों को, लेकिन अब मैं बता रहा हूँ बहुत अच्छा मौका था। सेक्टर 95 में 84 मीटर रोड पे चीज़ थी एंड बहुत लोग उसको भी सोच विचार कर रहे थे। बगल में दीनदयाल के सत्तर पचहत्तर हज़ार रुपये गज के प्लॉट बिक रहे हैं और उन प्लॉट पे जो चीज़ बनकर आएगी वो 100 गज के प्लॉट पे कॉस्टिंग बयालीस तैंतालीस लाख रुपए की पड़ेगी और 450 स्क्वायर फीट कारपेट एरिया निकलेगा। वहाँ आपको 585, 594 स्क्वायर फीट मिल रहा था सुपरबिया में साढ़े पच्चीस लाख का। तो सोचने की ज़रूरत भी नहीं थी, प्रायोरिटी फोर को चुपचाप अप्लाई कर देना चाहिए था। लेकिन लोगों ने फिर भी सोचा, ओह सेक्टर 95 ओह सुपरबिया, नहीं मुझे कुछ और अच्छा। भैया आप प्रायोरिटी फोर हो, आपका नहीं निकलेगा प्रैक्टिकली, बिकॉज प्रायोरिटी थ्री ही ज़्यादा अप्लाई करते हैं। एंड अगर 100 एप्लीके फ्लैट हैं और 102 प्रायोरिटी थ्री ने अप्लाई कर दिया तो प्रायोरिटी फोर की डलनी भी नहीं, क्वेश्चन पेपर आपका चेक भी नहीं होगा, ठीक है। तो परिवार में जिन जिन के बच्चे बड़े हो गए हैं, 18 साल से ऊपर हो गए हैं, they are priority three, they are considered different family, apply in their names, ठीक है। शादी ब्याहों पे खर्चा कम करिए, affordablehousing खरीद लीजिए। लड़की के नाम शादी से पहले लड़की के नाम पे एक निकल जाए और लड़के के नाम पे निकल जाए, उनकी शादी नहीं हुई तो दोनों एक एक प्रायोरिटी थ्री के हिसाब से रह सकते हैं, और जब शादी हो जाएगी तो वो दोनों मालिक होंगे एक एक affordablehousing के, which is a very good beginning to any young couple. And the parents, instead of wasting money on the marriages, जो फंक्शन है चार घंटे का भी फंक्शन नहीं है, ऐसे ताली पीट के चले जाओ, आजकल लोग आते भी नहीं ज़्यादा और वो लिमिटेशंस भी हैं कोरोना की वजह से। तो utilize these opportunities to create assets early in your life, ठीक है। जितनी शादियां ये कोविड में हुई हैं ना, ये भी सब टिकेंगी। शादी में पचास लाख लगने से शादी मजबूत नहीं होती है, शादी मजबूत होती है आ, प्यार होने से, ट्रस्ट होने से, एंड लाइफ में किचकिच ना हो तो एसेट्स हों, ताकि आपकी बिगिनिंग ही कितनी अच्छी हो जाए। जस्ट इमेजिन एक यंग कपल एकदम मालिक of two flats, three B H K, affordablehousing ही सही, तो एक अच्छा स्टार्ट मिल जाता है उनको, खुद रहने के लिए भी होगा, खुद भी खुद भी रह सकते हैं वो लोग, एंड किराया लेना है किराया भी ले सकते हैं। दो अफोर्डेबल के किराए में वो यंग कपल किसी भी बढ़िया सोसाइटी में, कहीं भी और महंगी सोसाइटी में रह सकता है अपने हिसाब से। तो I hope आने वाले टाइम में आप लोग बहुत अच्छे से सब्सक्राइब करेंगे, पूछा पाछी नहीं करेंगे कि कैसा है क्या है। गिन के दो चार पाँच और बचे हैं, अभी दो के नाम मैंने बता दिए। M R G Ultimus sector ninety में आने की उम्मीद है एंड सेक्टर 62 में आएगा। जब वो आएगा आपको डी टी वी सी पी की साइट पे पता चल जाएगा। प्रोडक्ट दोनों बहुत अच्छे हैं, आने वाले जो दो चार और हैं वो भी बहुत अच्छे हैं, जिसका जहाँ तुक्का लग जाए। इट इज़ समथिंग लाइक कि नौकरी तो आई ए एस चाहते हैं सब, ठीक है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं I R S की मिल जाए तो नहीं लेंगे या कहीं बैंक पी ओ में चले जाएंगे। अप्लाई तो सभी करते हैं, तो यहाँ भी अप्लाई करते हैं, यहाँ भी करते हैं, यहाँ भी करते हैं, जो बेस्ट हो जाती है उसमें कर लो, तो बेस्ट नहीं है उसको सरेंडर करके बेस्ट वाली में ले लो। So those options are there. और withdrawal option will remain now. एक पिछले से पिछले वीडियो, तीन वीडियो पहले पहले नहीं था, ठीक है, तो विड्रॉल ऑप्शन इज़ देयर. आप लोग किसी में अप्लाई किया हुआ विड्रॉल ड्रॉ करने की डेट से एक दिन पहले आप कर सकते हैं, तो वो फैसिलिटी भी है आपके पास कि अगर आपका सपोज निकल गया and you are satisfied and you don't want to pay for the surrender charges उस अगली वाली में, तो you can go and withdraw also. किसी के अब भी uh, सवाल रह गए हैं और स्पेसिफिक पूछना चाहता है तो व्हाट्सएप पे कनेक्ट कर सकता है। I will try to answer the query. Thank you very much.